परिचाए जो पियूश ग्रंथी द्वारा मुक्त किये जाते हैं। वृध्धी हॉर्मोन प्रोटीन, लिपिड और कार्बो हाइडरेट के उपापचय पर महत्वपून प्रभाव डालते हैं। वृध्धी हॉर्मोन का उत्पादन, तनाव, व्यायाम, पोशन, निद्रा आधी जैसे अनेक कारकों पर निर्भर करता है। शरीर के भीतर कई और हॉर्मोन भी स्रावित किये जाते हैं, जो विशिष्ट कारे करते हैं जैसे की थाइरोइड ग्रंथी से स्रावित होने वाला कैलसिटोनिन हॉर्मोन रुधिर में कैलसियम स्तर को नियंत्रित करता है। तो आएए इस पूरे मोड्यूल में हम रासाइनिक समन्वय और एकी करण के बारे में जानेंगे। उद्देश्य इस पाठ के अंत्त में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अंतह स्रावी ग्रंथियों तथा हॉर्मोन्स का वर्णन करना। मानव अंतह स्रावी तंत्र की व्याख्या करना। रिदय, व्रिक और जठर आंत्रिय पत के हॉर्मोन की चर्चा करना। हॉर्मोन क्रिया की क्रिया विधी का वर्णन करना। अंतह स्रावी ग्रंथियां तथा हॉर्मोन। अंतह स्रावी ग्रंथियां नलिका विहीन होती हैं जो रुधिर प्रवाह में हॉर्मोन स्रावित करती हैं। इनमें पिनियल ग्रंथी, हाइपो थालेमस, पियूश ग्रंथी, थाइरोइड ग्रंथी, पेरा थाइरोइड ग्रंथी, थाइमस, अधि व्रिक ग्रंथियां, अग संदेश वाहक अनुओं के रूप में कार्य करते हैं। मानव अंतह स्रावी तंत्र हॉर्मोन के कार्यों द्वारा शरीर की अनेक प्रक्रियाओं को बदल देता है। हाइपोथालिमस हाइपोथालिमस मस्तिश्क के निचले केंद्रिय भाग में स्थित विशिष्ट कोशिकाओं का संग्रह है। हाइपोथालमस की तंत्रिका कोशिका पियूश ग्रंथी से होने वाले हॉर्मोन के स्रावण को प्रेरित करने या रोकमे वाले रसायनों को उत्पन्न करके पियूश ग्रंथी को नियंत्रित करता है। हाइपोथालमस दो प्रकार के हॉर्मोन उत्पन्न करता है। मोचक हर्मोन और निरोधी हर्मोन उदाहरण के लिए हाइपोथालमस से निकलने वाला गुनाडोट्रोफिन मुक्तकारी हर्मोन गुनाडोट्रोफिन के स्राव को प्रेरित करता है जबकि हाइपोथालमस से निकलने वाला सुमाटोस्टेटिक पियूश ग्रंथी पियूश ग्रंथी मस्तिश्क के आधार के मध्य में हाइपोथालमस के नीचे स्थित होती है पियूश ग्रंथी में दो सपष्ठ भाग होते हैं पष्च और अग्रपिंड पष्च पियूश ग्रंथी तंत्र का उतकों की बनी होती है यह हाईपोथालमस में बनने वाले दो हॉर्मोन ओक्सीटोसिन और वेसोप्रेसिन का संग्रह और स्राव करती है ओक्सीटोसिन बच्चे के जन्म के समय दूद के स्राव तथा गरभाशाई चिक्नी पेशियों के संकुचन को प्रेरित करता है वेसोप्रेसन का मुख्यकार्य मूत्र के साथ जल के हास को कम करके शरीर के जल को सुरक्षित रखना है यह एंटी-डायूरेटिक हॉर्मोन भी कहलाता है आगरपियूश ग्रंथी अंतह स्रावी कोशिकाओं की बनी होती है जो सीधे रुधिर में हॉर्मोन का उत्पादन और स्रावन करती है अगरपियूश ग्रंथी व्रिधिक हॉर्मोन GH, prolactin PRL, thyroid प्रेरख हॉर्मोन THH, adrenocorticotrophic हॉर्मोन STH, luteinizing हॉर्मोन HL और putika प्रेरख हॉर्मोन FSH, melanocyte प्रेरख हॉर्मोन MHH स्रावित करती है व्रिधि हॉर्मोन व्रिधि के लिए महत्वपून होते हैं यह समसूची विभाजन में व्रिधि करके कोशिकाओं के आकार और उनकी संख्या में व्रिधि करता है प्रोलक्टिन एकल श्रिंखला प्रोटीन हॉर्मोन है जो दुगध ग्रंति की व्रिधि और दूध उत्पादन को नियमित करता है Thyroid प्रेरक हॉर्मोन, thyroid हॉर्मोन उत्पन करने के लिए thyroid ग्रंथि को प्रेरिद करता है Adrenal Cotico-Trophic Hormone का मुख्य कार्य, Glucocotikides नामक steroid हॉर्मोन के समूह को मुक्त करने के लिए adrenal ग्रंथियों के विलकुट को प्रेरिद करना है LH और FSH gonadotropin कहलाते हैं क्योंकि यह जननांगों, नर में, व्रिशनों और मादा में अंडाशयों को प्रेरिद करते हैं LH नर और मादा दोनों में जननांगों से lingosteroid के स्राव को प्रेरिद करता है FSH अंडाशयी पुटिकाओं के परिपक्वन को प्रेरिद करता है और यह शुक्रान के उत्पादन के लिए भी महत्वपून है Milanocyte प्रेरक हॉर्मोन Milanocytes को सक्रिय करता है जो मिलेनिन उत्पन करते हैं और त्वचा के रंग के लिए जिम्मेदार होता है Pineal Granthi Pineal Granthi प्रमस्तिष्क गोलार्ध के बीच सिथ होती है यह Melatonin उत्पन करती है जो लेंगिक विकास और सोने जागने के चक्र को प्रेरित करता है Thyroid Granthi Thyroid Granthi ग्रीवा में स्थित होती है जिससे उत्पन होने वाले हॉर्मोन उपापचय, ऊश्मा उत्पादन और रुधिर में केल्सियम स्थर को नियंत्रित करते हैं Thyroid Granthi तीन हॉर्मोन उत्पन करती है Thyroxin T4, Triidothironin T3, Calcitonin T3 और T4 उपापचय और उश्मा उत्पादन को नियंत्रित करते हैं और Calcitonin, Calcium के रुधिर स्थर को नियंत्रित करने में सहायता करता है Thyroid Granthi में बड़ी गोलाकार संग्रचनाई होती हैं जो पुटिकाएं कहलाती हैं प्रत्येक पुटिका में Thyroglobulin नामक जेल जैसा Glycoprotein युक्त केंद्रिय भाग होता है T3 और T4 बनाने के लिए Thyroid को बड़ी मात्रा में आयोडीन की आवशक्ता होती है आयोडीन की कमी के कारण Thyroid Granthi की वृद्धी हो जाती है जो अव Thyroidita या गलगंद कहलाती है अतरिक थाइरोइड क्रिया Thyroid अतिक्रियता के कारण व्यसकों में उपा पचय में वृद्धी हो जाती है जिससे अधिक पसीना निकलता है और अधिक भोजन ग्रहन करने के बावजूद वजन घट जाता है Calcitonin रुधिर Calcium Star को कम कर देता है जिससे समस्थिति को बनाई रखने में मदद मिलती है पेरा थाइरोइड ग्रंति पेरा थाइरोइड ग्रंतिया चार चोटी उतक ग्रंतिकाएं होती हैं जो थाइरोइड ग्रंति की पश्च सतह पर उपस्थित होती हैं वे पेरा थाइरोइड हॉर्मोन नामक पॉली पेप्टाइड हॉर्मोन उत्पन्न करती हैं। PTH रुधिर में कैलसियम स्तर को नियंतरित करने के लिए कैलसिटोनिन के साथ कारे करता है। यह रुधिर कैलसियम स्तर में वृद्धी करता है। इसलिए जब रुधिर में कैल्सियम का स्थर नीचे गिर जाता है, तो PTH के स्राव को प्रेरित किया जाता है। थाइमस थाइमस ग्रंथी छाती के उपरी भाग में रोस्थी के पीछे स्थित होती है। यह पिरामिड के आकार की और दो पालियों की बनी होती है, जो शरीर की मध्यरेखा को अलग करती है। थाइमस ग्रंथी प्रतिरक्षा तंत्र का भाग बनाती है। यह थाइमोसिन हॉर्मोन स्रावित करती है, जो प्रतिरक्षा तंत्र को नियंत्रित करने में महत्वपून भूमिका निभाता है। यह T-Lymphocytes की सहायता करता है। अधिवरिक ग्रंथी मनुश्यों में दो अधिवरिक ग्रंथियां होती हैं, जो व्रिकों के अग्रभाग पर स्थित होती हैं। प्रत्य ग्रंथी का बाहरी भाग अधिवरिक वलकुट होता है, और अंतह भाग अधिवरिक मध्यान्ष होता है। अधी व्रिक वलकुट को तीन पर्तों में वर्गी कृत किया जा सकता है जोना रेटिकुलेरिस यानि आंतरिक परत जोना फैसिकुलेटा मध्धि परत जोना लो मेरुलोसा बाहरी परत अधी व्रिक वलकुट की कोशिकाएं दो मुख्य प्रकार के स्टेरोइड हॉर्मोन ग्लुको कोटिकॉइड और मिनरेलो कोटिकॉइड स्रावित करती है ग्लुको कोटिकॉइड ग्लुकोस के रुधिर स्तर में व्रिद्धी करता है शरीर का मुख्य ग्लुको कोटिकॉइड कोटिसॉल है जो शरीर में अत्यधिक ठकान होने पर स्रावित होता है और उस समय ग्लूकोस की अधिक मांग होती है क्योंकि इसका रुधिर्स्तर उलेखनिय धंग से गिर जाता है कॉटिसॉल पेशी प्रोटीन के विखंडन को बढ़ावा देता है और ग्लूको नियोजेनेसिस नामक प्रक्रिया में ग्लूकोस संक्षलेशन करने वाली यकृत कोशिकाओं से अमीनों अमलग्रहन करने के लिए यकृत को प्रेरित करता है मिनरेलो कोटिकोईड बाह कोशिकी ये तरल में पोटाशियम और सोडियम जैसे खानेज लवनों की सांद्रता को समायोजित करता है एल्टोस्टिरॉन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला मिनरेलो कोटिकोईड है यह व्रिक्क नेफ्रोन की दूरस्थनलिकाओं पर कारिक करके उन्हें सोडियम आयनों को पुना आवशोशित और पोटाशियम आयनों को उचसर्जेत करने के लिए प्रेरित करता है अधिवरक ग्रंथी का आंतरिक भाग अधिवरक मध्यांश व्रकार्मों का बना होता है जो एड्रिनलीन और नौर एड्रिनलीन दो पदार्थ मुक्त करता है जब अधिवरक मध्यांश हॉर्मोन स्रावित करता है तो वो रुधिर परिसंचरण और शरीर में थकान होने पर कार्बो हाइड्रेट के उपियोग को नियंतरित करते है उदाहरण के लिए वे रिदय दर को पढ़ा देते हैं धमनिकाओं और श्वसनिकाओं को पहला देते हैं अगनाशय अगनाशय युक्त ग्रन्थी जो अंतह स्रावी तथा बाह स्रावी दोनों रूप में कारे करती है लेंगर हैंस के द्वीब जो द्वीब भी कहलाते हैं कोशिकाओं का समूह होते हैं जो पूरे अगनाशय में बिखरी होती हैं लेंगर हैंस के द्वीप अगनाशई रस उत्पन करते हैं जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं और ये इंसुलिन तथा ग्लुकोगॉन हॉर्मोन भी उत्पन करते हैं जो रुधिर ग्लुकोस तर को नियंद्रित करते हैं इंसुलिन एक प्रोटीन हॉर्मोन है जो ग्लुकोस का बढ़ने पर अगनाशय द्वारा स्रावित होता है और यह रुधिर ग्लुकोस तर को कम कर देता है असामान्य निम्न रुधिर शरकरा हाइपोग्लाइसीमिया का कारण है इंसुलिन का सबसे महत्वपून कार्य यकृत और पेशी कोशिकाओं में ग्लुकोस के अंतर ग्रहन को प्रेरित करता है ग्लुकोगोन अमीनो अमल और ग्लिसरॉल अनुओं से ग्लुकोस के संग्शलेशन को प्रेरित करके रुधिर ग्लुकोस तर में व्रिधि करता है रुधिर ग्लुकोस तर में असामान्य व्रिधि हाइपर ग्लाइसीमिया का कारण है इंसुलिन का स्तर कम हो जाने से diabetes mellitus बीमारी हो जाती है, जिससे रुधिशा रास्तर में वृद्धी हो जाती है. वरिशन वरिशन कोश में दो वरिशन स्थित होते हैं. वरिशन शुकराण उत्पन करते हैं. लेडिंग कोशिकाई टेस्टोस्टेरोन उत्पन करती हैं. टेस्टोस्टेरोन प्रोस्टेट ग्रंथी, शिष्ण, युरित्रा, अंडकोश, शुक्राशय, व्रिशन रज्जु आदी जैसे नर्जनन अंगों के विकास, परिपक्वता और कार्य को नियंत्रित करता है टेस्टोस्टेरोन के प्रभावों में भारी आवाज, शरीर पर बालों का बढ़ना, जननांगों की परिपक्वता, यौन रुची, प्रजनन, स्तंभन कार्य और आत्म विश्वास में व्रिधि आदी शामिल है अंडाशय अंडाशय श्रेनी में गरभाशय के दोनों ओर स्थित होते हैं और एस्टोजन एवं प्रोजेस्टरोन उत्पन्न करते हैं एस्टोजन मुख्यरूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है, जैसे की स्तनन गरंथी का विकास प्रोजेस्टरॉन गर्भावस्था बनाई रखने में महत्वपून भूमिका निवहाता है यह दुगध के निर्मान और स्राव को भी प्रेरिद करता है रिदय व्रिक और जठर आंत्रिय पत के हॉर्मोन एट्रियल नेट्री यूरेटिक आरक, ANF एक रिद्ध हॉर्मोन है जो रुधिर आयतन और धमनिय रुधिर दाब को नियंत्रित करता है विक्क द्वारा उत्पन किये जाने वाले एरित्रोपोईटिन हॉर्मोन लाल रुधिर कोशिकाओं के उत्पादन के लिए जिम्मेदार हैं जठर आंत्रिय पथ द्वारा उत्पन्न किये जाने वाले हॉर्मोन गैस्ट्रिन, सेक्रटिन, कॉलीसिस्टोकाइनिन, सी सी के और जठर अवरोधी पेप्टाइड जी आई पी हैं। गैस्ट्रिन, अमाशय में बनता है, जो भोजन पचाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अमल उत्पन्न करता है। हॉर्मोन क्रिया की क्रियाविधी हॉर्मोन शरीर के सभी अंगों में चक्कर लगाते हैं, लेकिन ये लक्ष कोशिका या लक्ष अंग कहलाने वाले केवल विशिष्ट उतक कोशिकाओं या अंगों को प्रभावित कर सकते हैं। एक हॉर्मोन से प्रतिक्रिया करने के लिए लक्ष कोशिका की जीव द्रव्य जिल्ली पर विशिष्ट प्रोटीन ग्राही उपस्थित होनी चाहिए। प्रोटीन ग्राही से हॉर्मोन का बंधन हॉर्मोन ग्राही सम्मिश्र बनाता है। हॉर्मोन ग्राही सम्रिश लक्ष अंग में जैव रासाइनिक परिवर्तनों को प्रेडित करता है। हॉर्मोन को उनकी रासाइनिक प्रकृती के आधार पर वरकी कृत किया जा सकता है पेप्टाइड, पॉली पेप्टाइड और प्रोटीन हॉर्मोन में ग्लुकागौन, ऑक्सितोसिन, अंटी डायुरेटिक हॉर्मोन इत्यादी शामिल है स्टेरोइड हॉर्मोन में Glukocoticoid, Mineralocoticoid, Testosterone, Estrogen, Progesterone आदी शामिल हैं Iodothyronin में thyroid hormone शामिल है Amino amelkavius पंड अमीनो amelkavius पंडों के उदाहरन, adrenaline, noradrenaline आदी हैं क्या आप जानते हैं? अनुसंधान से पता चलता है कि मादा में एस्ट्रोजन का उच्च स्तर, स्थन, गर्भाशय और ग्रीवा के कैंसर का कारण हो सकता है उश्मा शुक्रान उत्पादन को कम कर सकती है अधिक धूम्रपान करने और अलकोहॉल ग्रहन करने से शुक्रानुओं की संख्या कम हो सकती है सारांश आए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं अंतरह स्रावी ग्रंथिया नलिका विहीन होती है जो रुधिर प्रवाह में हॉर्मोन स्रावित करती है हॉर्मोन रासाइनिक पदार्थ है जो शरीर में संदेश वाहक अनुओं के रूप में कारे करते है अंतरह स्रावी ग्रंथिया पिनियल ग्रंथी, हाइपोथालिमस, पियूश ग्रंथी, थाइरोइड ग्रंथी, पेरा थाइरोइड ग्रंथी, थाइमस, अधी व्रक ग्रंथिया, अगनाशय, मादा में अंडाशय और नर में व्रिशन है हाइपोथालेमस मस्तिश्क के निचले केंद्रिय भाग में स्थित होता है पीउश ग्रंथी मस्तिश्क के आधार के मध्य में हाइपोथालेमस के नीचे स्थित होती है पीनियल ग्रंथी प्रमस्तिश्क गोलार्ध के बीच स्थित होती है थाइरोइड ग्रंथी थाइरॉक्सिन ट्राइडो थाइरोनिन कैलसिटोनिन उत्पन्न करती है मानव शरीर में दो अधी व्रिक ग्रंथियां होती हैं जो व्रिक के अग्रभाग पर स्थित होती हैं अगनाशय बही स्रावी और अंतह स्रावी ग्रंथी के रूप में कारे कर सकता है टेस्टोस्टेरॉन नर्जनन अंगों के विकास परिपक्वता और कारे को नियंत्रित करता है एस्ट्रोजन मुख्य रूप से मादा जनन अंगों के विकास के लिए जिम्मेदार होता है उत्पन्न किये जाने वाले हॉर्मोन गेस्ट्रिन, सेक्रिटिन, कॉली सिस्टोकाइनन और जठर अवरोधी पेप्टाइड हैं.